Hello students, today we are going to solve worksheet number 2 of chapter number 12 How heavy, how light, MCRD maths class 4 अब यहाँ पर यहाँ आपको कह दिये हुए है, wing balance, ठीक है wing balance क्या होता है हमारा, एक किसा device होता है जो weight को measure करता है, ठीक है पता करता है कि कौन सा heavy है और कौन सा light है, ठीक है आप तो कान पर जाते होंगे, तो आपको इस सब चीज़े देखने के लिए मेल जाती होंगी, ठीक है तो हम कोस्टन स्टार्ट करते है टिक दा हैवियर पैन इन इच ओव दा फॉलोविंग अब हमें क्या करना है, जो हमारा heavy pen जो है अब हमारा two pens दिये हुए है इसमें से heavy pen उसकी ओपर हमें tick mark करना है तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो heavy होती है वो कहां चुकी होती है नीचे, ठीक है वो जो light होती है, वो कहां होती है, उपर होती है तो देखे इननमे से एपल है और एक ये टोमेटो है तो इन में से आपको धो है यह ने जो नीचे दरफ दिख रहा है तो इस के उपने क्या कर देंगे एक ठिक मार्भ कर देंगे नेक्स्ट कोश्चन नमबर B है ठीके अब दिखे यहाँ पर apple और mango का comparison किया है तो इसमें से कौन सा heavy हो रहा है ठीके mango जो है heavy हो जाएगा और apple light हो जाएगा अब next देखते हैं यह c नमबर में ठीके इसमें से heavy कौन सा दिख रहा है आपको यह वाला pen है यहाँ पर tick mark कर देंगे next इसमें यह वाला pen heavy है D number और इसमें यह वाला pen heavy हो जाएगा किसमें E number में ठीके इस पर tick mark कर देंगे अब next question हमारे पास दिया हुआ है in each balance look at the position of the pens and write which object goes into which pen the balance अब यह pen यहाँ पर खाली है ठीक है लेकिन खाली तो है तो है इक जो है ना इसमें heavy को शो कर रा और एक इसमें light weight को शो कर रा है अब यह ऑपर दो आपको कुछ sparks दी हुई है आपको क्या पता करना है कि heavy कौनसी होगी इसमें से और light कौनसी होगी तो देंगे apple और jackfruit इन दोनों में से heavy कोन सा होता है jackfruit heavy होता है इस मीज़ यहाँ पर क्या हो जाएगा jackfruit यहाँ पर आज पहले मिद्धें किसकी jackfruit की और apple हो जाएगा इस वाले pan में नेक्स लिखें अनियन एंड चिली अब एक प्याज हेवी होता है या चिली हेवी होती है तो यहाँ पर लिखेंगे हम अनियन की स्पैलिंग और यहाँ पर लिखेंगे चिली की स्पैलिंग राइट next question watermelon and mango फिर तर्बूज और एक आम में कौन heavy होता है watermelon heavy होता है so we will write here watermelon and mango on the lighter side next football and tennis ball football और tennis ball में कौन heavy होता है football heavy होती है ठीक है and tennis ball is lighter than football next question number E spawn and jug अब चम्मज और jug में कौन heavy होता है so we will write jug here and spoon on the lighter side now come to the next question question number third circle the pen which will go down in each of the following अभी आपको लिकुल balance condition में दिख रहा है लेकिन इसमें जो weight रखा हुआ है उसको हम क्या करेंगे पहले plus करेंगे इसके बाद जो weight हमारा जो pen जो है जो नीची की तरफ जाएगा ठीक है इसमें weight जादा होगा को add करेंगे 75 और 75 को आप add करेंगे तो कितना हो जाएगा 150 ग्राम फिर इंदोनों को आप plus करेंगे 120 और 25 को तो ये हो जाएगा 145 ग्राम तो इसमें से heavy कुल सा हो जाएगा ये हो जाएगा तो इस pen की ऊपर हम क्या करेंगे एक circle बना देंगे ठीक है इस तरीके से अब next question देखिए पिले weight को plus करेंगे इन weight को हमने plus किया तो कितना हो जाएगा ये हमारे पास 800 and 50 ग्राम प्लस करना तो आपको आते ही हुगा आप इनको add कर लेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास 600 and 200 and 800 and 870 870 70 gram तो कौन सा heavy हो जाएगा हमारे पास 800 and 70 gram वाला weight ठीके ये पैयन heavy हो जाएगा next देखते है question number C question number C में देखिए क्या है सभी weight को plus करेंगे ठीके इनको plus करेंगे 5, 5, 10, 10 का 0 carry 1, 4, 6, 10 10, 5, 15, 15, 15, 11, 16, 6 carry 1, 4 and 2, 6 6 and 1, 7 तो कितना हो जाएगा 760 gram अब next वाले पैन को करेंगे plus 7, 6 and 7 and 3 कितना हो जाएगा 10 यानि कि 1067 gram इसको हम ये भी कह सकते हैं कि 1 kilogram 67 gram क्यूंकि अभी हमने बताए था आपको की worksheet number 1 में क्या बताए था कि 1 kilogram जो होता है 1000 gram के equal होता है इसमें 1000 का हो जाएगा 1 kilogram को ये 667 हमारा बच जाएगा है आपकर तो इसमें से हेवी कुन सा हो जाएगा ये वाला इस पर हम क्या बना देंगे circle माना देंगे इस तरीके से next देखिए question number D इनको plus करेंगे ये हमने plus कर लिया दोनों को तो दोनों में किसका weight ज़्यादा आ रहा है 1512 gram या इसको हम इसा भी बोल सकते हैं कि 1 kilogram 512 gram वो इसको के लिख सकते हैं 1 kilogram 47 gram तो हेवी कुन सा हो जाएगा ये वाला बैन हेवी हो जाएगा ठीक है इसे तरीके से आप इसको भी कर लेंगे ठीक है अब कुछ इनफर्मेशन यहाँ पर दी हूँ है इनको आपको रीड करना है इसके बाद इनको फिल करना है तो देखिए तीन दोस्तों का weight दिया हुआ है बंटी 45 kg पिंकी 36 kg रीता 43 kg अब ये कुछ questions हम से पूचे है अब इन तीनों में से सबसे heavy person कौन सा है यानि कि सबसे ज़्यादा weight किसका है तो 45 यानि कि बंटी का weight ज़्यादा है तो क्या लिखेंगे हाँ पर बंटी बंटी जो है heaviest person है the lightest person यानि सबसे कम बजन किसका है उनको पिंकी का सबसे कम बजन है अब पर लिखेंगे next Rita is heavier than Rita किस से heavy है Banti से heavy है क्या नहीं Banti से कम बेट है तो किस से heavy है pinky से heavy है ठीक है तो यहाँ पर क्या लिख देंगे pinky pinky is dash than Banti heavier और lighter अब pinky जो है Banti से कैसी है तो देखें pinky कितनी है 36 kg, Banti कितना है 45 kg, तो pinky कैसी हुई lighter हुई, तो यहाँ पर लिख देंगे lighter than Banti फिर Banti is dash than Rita Banti Rita से कैसा है देखें heavy है, इसमें 2 kg बेट जाता है यहाँ पर लिख देंगे heavier, ओके तो यह थी हमारी आज की वर्क्षीट नमबर 2 मिलते हैं next वीडियो में वर्क्षीट नमबर 3 के साथ थेंक यू, जैहिन, वन्दे मात्रम